नमस्कार किसान भाइयों, आज के इस वीडियो के अंदर आप सभी का स्वागत है। किसान भाइयों, जैसे ही आपके एरिया में ठंड खत्म होती है वैसे ही तापमान बढ़ने लगता है और उसी बढ़ते हुए तापमान के साथ आपके फसल के अंदर कीटकों का भी अटैक होता है। और ये जो कीटकों का अटैक आपके फसल के ऊपर होता है उसी के साथ साथ आपका प्रोडक्शन भी कम हो जाता है। अगर प्रोडक्शन बढ़ाना है तो इन कीटकों को कंट्रोल करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम नौ ऐसे बेस्ट वाले Insecticide के बारे में बात करने वाले हैं जो कि गर्मी में आने वाले कीटकों के ऊपर काम करते हैं। तो इस बात के लिए एक लाइक भी बनता है और बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं नो बेस्ट Insecticide के लिए। ठीक है, तो सबसे पहली वाली बात, हम कुछ कीटकों के ऊपर ज्यादा फोकस करने वाले जो गर्मियों में खासकर आते ही आते हैं, उनसे रिलेटेड Insecticide के बारे में बात करेंगे जो भी अव्वल अव्वल दर्जे के काम करते हैं। तो सबसे ज्यादा अटैक कौन सा वाला कीटक करता है, तो सबसे पहला हम लिखते हैं व्हाइट फ्लाई। ठीक है, व्हाइट फ्लाई अटैक बहुत ज्यादा करता है, आप सभी को पता है। अभी जैसे गर्मी बढ़ेगी वैसे वैसे व्हाइट फ्लाई का अटैक आपको जून तक दिखाई देगा, जब तक बारिश नहीं गिरता है तब तक। तो व्हाइट फ्लाई सफेद मक्खी, आपको पता है कि सफेद मक्खी किस तरीके से अटैक करती है। पत्तियों के नीचे ये रहती है, सफेद रंग का ही मक्खी जैसा इसका स्ट्रक्चर रहता है। इसी के साथ साथ दो नंबर पे अगर बहुत खतरनाक वाला इंसेक्ट अगर गर्मियों के दिनों में अटैक करता है, जिसका नाम है रेड माइट। तो रेड माइट आपको एक बात पता होनी चाहिए कि जब आपके फसल में पानी का तनाव हो, मतलब पानी का तनाव बैठ गया, कोई आपका जो भी एक ट्रांसफार्मर जल गया, मोटर जल गई, जिसके कारण आप अपनी फसल को ज्यादा जल्दी पानी नहीं दे पाए, समय पर पानी नहीं दे पाए, तो वहां पे पानी का तनाव बैठ जाता है। और इसी पानी के तनाव के कारण आपके फसल में व्हाइट फ्लाई या फिर रेड माइट जैसी चीजें बहुत ही जल्दी अटैक करते हैं। तो अपनी फसल को समय पर पानी देने से आपकी फसल सेहतमंद रहती है और इन कीटकों का ज्यादा अटैक आपको दिखाई नहीं देगा। वाटर मैनेजमेंट के सहारे भी आपका कुछ चीजें डिपेंड रहता है, कीटक हो या फिर रोग हो, ठीक है ना। तो इसी के साथ साथ एक और चीज अटैक करती है गर्मियों के दिनों में, वो है मिलीबग। मिलीबग का भी बहुत ज्यादा अटैक आप देखते होंगे, अगर एक बार हो गया तो मिलीबग का थोड़ा सिनेरियो अलग है। मिलीबग कहाँ पे ज्यादातर आपको दिखाई देता है, जहां पे ज्यादा पानी दिया जाता है, फसल में एक्सेस पानी दिया जाता है, पानी के ऊपर पानी दिया जाता है, वहां पे क्या होता है, फसल के अंदर एक नाजुकपन आता है, वहां पे आपको उसी नाजुकपन के ऊपर मिलीबग का अटैक दिखाई देगा। अगर आपको इस चीज को वेरीफाई करना है, मैं सच बोल रहा हूँ झूठ बोल रहा हूँ, तो इस बात को वेरीफाई करने के लिए आपको सिंपल वाला चीज करना है कि जहां पे भी मिलीबग का अटैक है उस बाइक का वाटर मैनेजमेंट देख लेना, आपको यकीन हो जाएगा कि मैं वाटर मैनेजमेंट के ऊपर इतना ज्यादा क्यों बोलता हूँ। इसी के साथ साथ एक और चीज बहुत ज्यादा अटैक करती है, वो है थ्रिप्स। वहां पे येलो थ्रिप्स ले लो या फिर Black thrips ले लो, थ्रिप्स बहुत ज्यादा अटैक कर रहा है।
तो इनके ऊपर कौन कौन से Insecticide काम करते हैं ये आज हम देखने वाले, वही वाले हमारे नो बेस्ट कीटनाशक होने वाले हैं। लेकिन आपको एक बात और समझनी है कि इनके अतिरिक्त अगर कोई कीटक आपके गर्मी के मौसम में आपको परेशान कर रहा है तो उनसे रिलेटेड वाले भी वीडियो हमारे चैनल पे अवेलेबल है, आप जाके वहां पे देख सकते हो। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं व्हाइट फ्लाई के लिए कौन से वाले जो भी कीटनाशक है वो बढ़िया तरीके से काम करते हैं। तो सबसे पहले वाली बात, व्हाइट फ्लाई का अटैक नहीं हुआ है और आप प्रिवेंटिव में डालना चाहते हो तो आप डाइफेनथियोरान यानी कि पेगासस का इस्तेमाल कर सकते हो। जी हाँ, पेगासस भी बहुत बढ़िया तरीके से प्रिवेंटिव के तौर पर व्हाइट फ्लाई के लिए काम करता है। अगर पेगासस के साथ पदान ले सकते हो, प्रोपेक्स सुपर ले सकते हो, ये कॉम्बिनेशन अलग चीज है, लेकिन मेन जो इंग्रेडिएंट्स है यानी कि टेक्निकल है वो काम करता है डाइफेंथियोरान पेगासस। इसी के बाद बात अगर आपके फसल के अंदर बहुत ज्यादा हेवी मात्रा में इंसेक्ट का अटैक है तो वहां पे आपको एक काम करना है, कौन सा वाला इंसेक्ट, व्हाइट फ्लाई। तो व्हाइट फ्लाई का बहुत ज्यादा अटैक है तो ऐसे सिचुएशन में सिंपल वाली चीज आपको कोई ना कोई कीटनाशक का ड्रेंचिंग के साथ साथ आपको आपके फसल में डाल देना है उलाला। ये यूपीएल कंपनी का आता है, उलाला का भी आप इस्तेमाल कर सकते हो, फ्लोनिकामिड टेक्निकल है, ठीक है ना। तो ये जो उलाला है, ये उलाला व्हाइट फ्लाई के जो भी एक लाइफ साइकिल रहता है उसके ऊपर बहुत अच्छी तरीके से काम करता है। आपको एक बात याद रखनी है कि व्हाइट फ्लाई भी आपका एक स्प्रे में कंट्रोल नहीं होता है, दो बढ़िया वाले स्प्रे आपको डालना पड़ेंगे। इसीलिए अगर अटैक हो चुका है तो पहला वाला उलाला का स्प्रे ले लीजिएगा और फिर बाद में पेगासस का एक कुछ दिन का अंतराल रख के अगर स्प्रे करते हो तो आपका व्हाइट फ्लाई सौ टका कंट्रोल वहां पे जगह पे हो जाएगा। इसके अतिरिक्त भी आप कुछ अन्य कीटनाशक का भी इस्तेमाल कर सकते हो बीच में, अगर आप चाहते होंगे तो कुछ अटैक कम हो गया होगा तो वाली बात है, ठीक है, ये हो गया। अभी बात करते हैं रेड माइट की। तो रेड माइट को कंट्रोल करने के लिए सिंपल वाला थ्योरी मैं आज यहाँ पे भी फिर से रिपीट कर रहा हूँ, क्योंकि रेड माइट बहुत ही तेज गति से बढ़ने वाला कीटक है, इसीलिए इससे ज्यादा बच के रहना है। सिंपल वाली बात है, रेड माइट को कंट्रोल करने के लिए से आपको सुबह के वक्त सल्फर से आपको पत्तियों के ऊपर अच्छी तरीके से कवरेज कर लेना है। क्या होता है, रेड माइट आपके पत्ती के पिछले साइड पे रहता है, निचले वाले हिस्से के अंदर रहता है, तो उसके ऊपर भी जालियों का एक आवरण रहता है, जिसके कारण आपकी दवाई उन रेड माइट के अंडों तक या फिर किटकों तक पहुंचती नहीं है और इसी वजह से रेड माइट जल्दी से कंट्रोल नहीं होता है। अगर रेड माइट को एक, एक ही दिन में एक अच्छे से अस्सी नब्बे फीसदी तक कंट्रोल करना चाहते हो तो जो स्ट्रैटेजी मैं बताऊंगा उसे अच्छी तरीके से सुन लेना।
तो भाई सुबह के वक्त आपको क्या करना है, 200 लीटर पानी में 100 ग्राम आपको क्या लेना है, सल्फर लेना है, उसी के साथ साथ 500 ml दूध ले लेना है और पत्ती के नीचे टारगेट करके उन जालियों को तोड़ देना है प्रेशर के, पानी के प्रेशर से आपको वो जालियों को तोड़ देना है और वही जो सल्फर है वो अंडों के संपर्क में आते ही, Red mite के संपर्क में आते ही Red mite को खत्म करता है, जितना कॉन्टेक्ट एक्शन में हो सकता है उतना। और उसी दिन शाम को आपको क्या करना है, आप एक काम कर सकते हैं, मिटिगेट का इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर आप एक काम कर सकते हो, फेन पायरोक्सिमेट, ये जो टेक्निकल है, ये जिस भी आ, जिस भी प्रोडक्ट के अंदर आता है उस प्रोडक्ट का इस्तेमाल आप शाम के वक्त में कर सकते हो। और आपको क्या करना है, ये स्प्रेइंग डालने के बाद दो तीन दिनों के बाद आपको क्या करना है कि एक और स्प्रे निकालना है, वो भी अबासिन का। अबासिन के अंदर क्या आता है, अबामेक्टिन बेंजोइट आता है। तो ये अबामेक्टिन अलग होता है और आपका इमामेक्टिन अलग होता है, आपका प्रोक्लेम अलग होता है और आपका आपके प्रोक्लेम के अंदर इमामेक्टिन बेंजोइट आता है, अबासिन के अंदर एबामेक्टिन बेंजोइट आता है। तो एबामेक्टिन बेंजोइट आप किसी भी कंपनी का बेझिझक ले सकते हो। आपको एक बात करना है, अगर Red mite का अटैक है तो सुबह सल्फर और शाम को फिनपायरोक्सिमेट डाल ही देना है। फिनपायरोक्सिमेट के साथ अगर प्रोपेक्स सुपर डाल देते हो तो और भी अच्छी वाली बात है। और उसके दो तीन दिन बाद आपको अबासिन का स्प्रे निकालना है। अबासिन का स्प्रे डालते वक्त भी अगर आपने सुबह शाम किया, सुबह का जो स्प्रे रहता है सल्फर का, उसका पानी दो तीन गुना भी गया तो चलता है, लेकिन शाम का फिनपायरोक्सिमेट का और एबामेक्टिन बेंजोइट का जो स्प्रे वो आपका रेगुलर स्प्रे जाना चाहिए, उसमें उससे वॉशिंग नहीं करना है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो इसके बाद चलिए बात करते हैं अभी हम मिलीबग की। तो मिलीबग मैंने बोला कि भाई आप अपने मिलीबग कहाँ पे नजर आता है, आप देखना तो आपके स्टेम के ऊपर उसका अटैक ही ज्यादा हेवी होता है, कोई भी फसल हो तो स्टेम के ऊपर ज्यादा अटैक होता है, स्टेम तो मजबूत रहता है, तो जहां तक स्टेम के अंदर हार्डनेस अच्छी तरीके से रहता है तब तक मिलीबग का अटैक होने के बाद भी वो ज्यादा बढ़ नहीं पाता है। लेकिन फसल में ज्यादा पानी, ज्यादा अमीनो एसिड, ज्यादा टॉनिक, ज्यादा नाइट्रोजन होने के कारण वहां पे क्या होता है, जो स्टेम होता है उसमें नाजुकपन आता है और मिलीबग बढ़ी बढ़ता ही चला जाता है। तो मिलीबग अगर अवेलेबल है, मतलब वहां पे कीटकों का अटैक आपको सामने दिखाई दे रहा है, तो ऐसे सिचुएशन में आप एप्लॉड का भी इस्तेमाल कर सकते हो। आप एक काम कर सकते हो, आप एप्लॉड यानी कि इसके अंदर क्या आता है, बुप्रोफेजिन आता है, तो बुप्रोफेजिन आप किसी भी कंपनी का ले सकते हो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। बुप्रोफेजिन प्लस आपको क्या करना है, पदान का इस्तेमाल कर लेना है, जिससे आपका मिलीबग एक है, एक बात है, जब अटैक होता है तो कंट्रोल होने में थोड़ा वक्त लगता है। कई लोग क्या करते हैं, सर कल ही एप्लॉड और पदान डाल दिया, आज फिर भी मिलीबग दिख रहा है, इसका मतलब एप्लॉड के कोई भी रिजल्ट मुझे नहीं मिले। तो आपको यहाँ पे एक चीज करनी है कि भाई थोड़ा इंतजार भी करना है। तो इस तरीके से आपका एप्लॉट और पदान मिलीबग के ऊपर बहुत ही अच्छी तरीके से काम करता है। इसी के साथ साथ अगर प्रिवेंटिव के तौर पर अगर आपको मिलीबग के ऊपर काम करने वाला कोई दवाई चाहिए तो वहां पे आप इस्तेमाल कर सकते हो प्रोपेक्स सुपर। प्रोपेक्स सुपर के अंदर आपका आता है प्रोपेक्स सुपर के अंदर आपका आता है प्रोपेनोपॉस प्लस साइपरमेथ्रिन। ये जो दो टेक्निकल है ये आपके मिलीबग के ऊपर बहुत ही शानदार तरीके से काम करते हैं। और अभी हम बात करते हैं थ्रिप्स की। आपके फसल के अंदर थ्रिप्स, येलो थ्रिप्स कह लो या फिर ब्लैक थ्रिप्स कह लो, दोनों प्रकार के थ्रिप्स अटैक करते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में एक कॉम्बिनेशन से बात नहीं बनती है, ये बात आप ध्यान में रखिएगा। लेकिन अभी तक का आज जो जिस डेट पे हम ये वीडियो शूट कर रहे हैं उस डेट तक जो सबसे बढ़िया वाला रिजल्ट देने वाली दवाई निकल के आ रही है वो है एक्सपोनस। एक्सपोनस के साथ आप प्रोपेक्स सुपर, पदान जैसे या फिर प्रोक्लेम का इस्तेमाल करते हो तो आपको बहुत ही बढ़िया वाला रिजल्ट येलो थ्रिप्स या फिर ब्लैक थ्रिप्स के लिए दिखाई देगा। लेकिन यहाँ पे एक बात ध्यान में रखनी है कि जो आपका ब्लैक थ्रिप्स है वो एक ही स्प्रे में कंट्रोल नहीं होता है, इसमें भी कुछ प्रतिशत तक ही कंट्रोल होगा। ऐसे दो तीन कॉम्बिनेशन डालने पड़ते हैं जब तब जाके आपका थ्रिप्स कंट्रोल होता है। तो वो वाला थ्रिप्स कंट्रोल करने वाला जो फॉर्मूले है, जो तीन स्प्रे है, वो कौन से वाले अगर वो देखना चाहते हो तो आप इस वाले वीडियो के ऊपर क्लिक करके वो वाली जानकारी पा सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।